वेलकम व्यूअर्स, और बात करूंगा VODAFONE IDEA के बारे में। और दोस्तों इसके Q2 result पे अपडेट आया है, वो भी शेयर करूंगा। और बैंक अभी भी थोड़ा सा ध्यान दे रहे हैं इस मैटर पे, जो लोन वगैरह बोरोइंग है VODAFONE IDEA पे, और क्या इसका नेक्स्ट टारगेट हो सकता है, क्या ये दोबारा से आठ रुपये का लेवल रीटेस्ट करेगा या अब ये दौड़ लगाने वाला है सीधे अट्ठारह रुपये पे। सो कंप्लीट वीडियो देखिए, बहुत कम समय लूँगा आप लोगों का, ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले दोस्तों Disclaimer, क्योंकि एजुकेशनल वीडियो है, इसमें बाय सेल होल्ड के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है। लास्ट क्लोजिंग दोस्तों दस रुपये से ऊपर की है, जो कि बेहतरीन क्लोजिंग बोल सकते हो। दस रुपये का लेवल होल्ड करा इसने, और एक कह सकते हो अच्छा शुभ मुहूर्त भी था। तो ज़्यादातर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो हो सकता है बहुत लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी हो लॉन्ग टर्म पर्पस, तो VODAFONE IDEA भी कहीं ना कहीं उस लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का पार्ट हो सकता है। सो अब मोमेंटम दिखा, अच्छी बात है। वॉल्यूम लगातार अच्छे हैं इसके अंदर, तीन करोड़ से ऊपर की वॉल्यूम है, जो कि बहुत अच्छा है। पचास परसेंट से ऊपर की डिलीवरी परसेंटेज है, तो ओवरऑल वॉल्यूम से स्टॉक मजबूत दिख रहा है। और जब से ये पत्राचार हुआ था दोस्तों उनतीस अक्टूबर, जो इन्होंने चार साल का पीरियड है इनके बोर्ड मेंबर्स ने अप्रूव करा है एजीआर का मामला, तो मेरे हिसाब से स्टॉक थोड़ा मजबूत हो गया है, क्योंकि बोर्ड भी ध्यान देने लग गया है और एजीआर की पेमेंट के लिए ये रेडी भी हैं। साथ साथ एक न्यूज़ और निकल के आई थी दोस्तों, Birla जी जो हैं वो इसके अंदर और फंड डाल सकते हैं, लगभग डॉलर वन फिफ्टी के लगभग। सो ये बहुत अच्छा खासा अमाउंट होगा। और साथ साथ जो इसके और पार्टनर्स हैं, साथ साथ वो भी कुछ इन्वेस्टमेंट या कह सकते हो और कैपिटल डाल सकते हैं, जो कि VODAFONE IDEA के प्रेजेंट जो कैश की दिक्कतें हैं उसको लिए कहीं ना कहीं सहायक होगा। तो अगर ये होता है तो जाहिर सी बात है थोड़ा बहुत और स्ट्रांग हो जाएगी कंपनी। लेकिन जो बैंक्स हैं जिनका अच्छा एक्सपोजर है VODAFONE IDEA के अंदर, वो अभी भी थोड़ा सा सावधानी में है कि क्या होगा अभी, क्योंकि अभी तक जो मोरेटोरियम है वो सब मैटर चल रहा है और बैंक जो है कुछ प्रोविजंस भी अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्रिएट कर रहे हैं। IDFC first, yes bank, ये सब जो भी है, मीन्स कह सकते हो VODAFONE IDEA एक ऐसा स्टॉक है जो बैंक निफ्टी को भी प्रभावित करता है। सबसे पहले दोस्तों टेक्निकल से देखेंगे, टेक्निकल क्या बता रहे हैं। तो टेक्निकल दोस्तों एक छोटा सा पैटर्न बता रहे हैं, ये देखिए आप, हेड एंड शोल्डर टाइप। और अगर ये पूरा बनता है और ये बारह रुपये बीस पैसे से ऊपर की क्लोजिंग देता है तो जाहिर सी बात है फिर ये पंद्रह अठारह के लेवल तक नहीं रुकने वाला, बहुत तेज़ स्पीड से भागेगा अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो। ये आपको ब्रेकआउट पॉइंट ध्यान रखना है इसका, बारह रुपये बीस पैसे से ऊपर की क्लोजिंग, ठीक है। ये तो हो गया अपसाइड में। और वहीं बात करें दोस्तों, अगर हम दूसरा ट्रेंड देखें जो ये इस लाइन को फॉलो करते हुए जा रहा है, सो यहाँ पर कहीं अगर ब्रेक डाउन होता है तो जाहिर सी बात है फिर ये आठ रुपये टच भी कर सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर। और नौ तीस के लगभग इसका एक छोटा सा गैप भी है, तो हो सकता है उसको ये फिल करे बड़े मूव या अप मूव के जाने से पहले, तो चांसेज हैं कि एक बार नीचे ये आ सकता है। और नीचे आने के कारण दोस्तों ये भी है, एक तो टेक्निकल बता ही रहे हैं कि ब्रेकआउट या ब्रेकआउट ब्रेकडाउन जहाँ भी होगा उस दिशा को जाएगा, बट इसके जो नंबर्स हैं उसकी भी डेट अनाउंस हो गई है, तो वो भी देखते हैं। सो टेक्निकल के अंदर ये अभी एक रेंज के अंदर है, जहाँ भी ब्रेकआउट होगा अपसाइड होगा तो बड़ा मूव, डाउन साइड होगा तो आठ रुपये। और इस ब्रेकआउट का असली पता दोस्तों बारह तारीख को चलेगा या ग्यारह को भी चल सकता है, क्योंकि बारह तारीख को इनकी बोर्ड मीटिंग है जिसके अंदर ये अपने नंबर शेयर करने वाले हैं। नंबर अगर मार्केट के हिसाब से अच्छे आ गए तो जाहिर सी बात है अब मोमेंटम बड़ा देखने को मिलेगा, और नंबर अगर वही आ गए जो मीन्स लगातार ये दिखाते हुए आ रहे हैं वैसे ही रहे तो फिर ये ब्रेकडाउन दे देगा। तो आपको ये डेट हमेशा याद रखनी है और मेरे हिसाब से बड़ा ध्यान देने वाला स्टॉक है अभी की डेट में ये। बट अगर लॉन्ग टर्म नज़रिया है, जैसे देखा जाए तो टेलीकॉम सेक्टर में दो तीन प्लेयर ही हैं इंडिया के अंदर बड़े बड़े, तो जाहिर सी बात है कि ये बड़े मूव तो इसके अंदर आएगा। अब वो छः महीने बाद आए, साल भर बाद आए, दो साल बाद आए, एक बड़ा तो रेस लगानी ही लगानी है इसको, उसमें टाइम लगेगा। लेकिन सो बात समझ में आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।